देश की राजनेती में आज दो शब्दों की टक्कर है अलग शब्दों की इनके मतलब अलग है एक शब्द हिंदू दूसरा शब्द हिंदुत वादी ये एक चीज नहीं है ये दो अलग शब्द है और इनका मतलब बिल्कुल अलग है मैं हिंदू हूँ मगर हिंदुत वादी नहीं हूँ ये सब हिंदू है मगर हिंदुत वादी नहीं है और आज मैं आपको हिंदू शब्द और हिंदुत वादी शब्द के बीच में फरत पताना चाहता हूँ भाई और वेनो महात्मा गांदी हिंदू सही बोला महात्मा गांदी हिंदू गोट से हिंदुत वादी फरक क्या होता है फरक मैं आपको बताता हूँ चाहें कुछ भी हो जाए हिंदू सत्य को ढूंडता है मर जाए कट जाए पिस जाए हिंदू सच को ढूंडता है उसका रास्ता सत्य ग्रहा पूरी जिंदगी वो सच को ढूंडने में निकाल देता है मात्मा गांदी ने ओटो बायगर्फी लिखी माई एक्स्पेरिमेंट्स विद प्रूथ मतलब पूरी जिंदगी उन्होंने सत्य को समझने के लिए सच को ढूंडने के लिए बिता दी और अर्थ में एक हिंदुत वादी ने उनकी चाती में तीन गोली बारी हिंदुत वादी अपनी पूरी जिंदगी सत्य को खोजने में डाल देता है लगा देता है उसको सत्य से कुछ लेना देना नहीं उसे सिर्फ सत्य चाहिए उस सत्य के लिए वो कुछ भी कर डालेगा किसी को मार देगा कुछ भी बोल देगा जला देगा कार देगा, पीर देगा, मार देगा उसे सत्ता चाहिए उसका रास्ता सत्यग रहा नहीं उसका रास्ता सत्ता रहा है हिंदू माई और मेनो हिंदू अपने डर का सामना करता है हिंदू खड़ा होकर अपने डर का सामना करता है और एक इंच पीछे नहीं रटता है वो शिवजी जैसे अपने डर को निगल जाता है पी लेता है हिंदुत वादी भाईओ भेनो अपने डर के सामने जुख जाता है अपने डर के सामने वो मथ्था देखता है हिंदुत वादी को उसका डर दुबा देता है और इस दर से उसके दिल में नफरत पैदा होती है दर से नफरत पैदा होती है गुसा आता है, क्रोग आता है हिंडू दर का सामना करता है उसके दिल में शांती पैदा होती है उसके दिल में प्यार पैदा होता है उसके दिल में उसके अंदर शक्ती पैदा होती है ये भाई और बेनों हिंदुत वादी और हिंदू के बीच में फरक है मैं आपको ये भाशन क्यों दिया क्योंकि आप सब हिंदू हो हिंदुत वादी नहीं और ये देश हिंदूों का देश है हिंदुत वादियों का नहीं और आज अगर इस देश में महेंगाई है दर्द है दुक है तो ये काम हिंदुत वादियों ने किया है हिंदुत वादियों को किसी भी आलख में सबता चाहिए जैसे महात्मा गांदी ने कहा मैं सचाई जाता हूँ मैं सचाई ढूंबता हूँ मुझे सत्ता नहीं चाहिए वैसे ही ये कहते हैं मुझे सत्ता चाहिए सचाई से मुझे कुछ लेना देना नहीं सचाई जाए बाहर में मुझे कुर्सी मिल जाए बस और 2014 से इन लोगों का राज हिंदुत वादियों का राज है हिंदुओं का नहीं से ये न हिंदुत वादियों का राज है हिंदुओं का नहीं और हमें एक बार फिर इन हिंदुत वादियों को बहार निकालना है और एक बार फिर हिंदुओं का राज लाना है हिंडुकाण